अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम दो से चार साल तक के बच्चों को जो हम किताबें देना चाहते हैं उनके कुछ अलग किस्म के Design Attributes देखेंगे जो कि उन किताबों के अंदर मौजूद होने चाहिए और दो से चार साल के बच्चों के लिए वो बहुत ज़रूरी हैं। जैसे कि Font, किताब का अपना साइज़, उस किताब में मौजूद कागज़ की क्वालिटी और उस किताब की Binding. ये तमाम वो एलिमेंट हैं जो कि बड़े ज़रूरी हैं और ये हेल्प करते हैं बच्चे का उस किताब से रिलेशनशिप बिल्डिंग। कैसे करते हैं इसको अभी हम स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं Font क्या है। सो Font के बारे में तो आपको पता ही होगा कि हमारे पास डिफरेंट किस्म के Font साइजेस मौजूद होते हैं और दो से चार साल का बच्चा वो बच्चा होता है जो एक्चुअली किताबें पढ़ भी सकता है और वो स्कूल जा रहा होता है और मल्टीपल किस्म की किताबों से उसका इंटरेक्शन हो रहा होता है। तो जो विजुअल टेक्स्ट मौजूद होता है किताबों में, ना सिर्फ वो उसे समझता है बल्कि उसके बारे में मल्टीपल प्रेडिक्शंस भी कर सकता है। सो, उसका एक रिलेशनशिप जो होता है वो उन किताबों से बन जाता है और वो लिंग्विस्टिक टेक्स्ट को ना सिर्फ समझने के काबिल होता है बल्कि उसके बारे में कहानियाँ बनाने के भी काबिल होता है, उसको इमेजिनेशन में एक्सपेंड करने के भी काबिल होता है और ये भी बता सकता है कि ये कैरेक्टर आगे जाके क्या करेगा। सो, जितने भी लेटर्स आपकी बच्चों की किताबों में मौजूद होते हैं वो अंडरस्टैंडेबल होने चाहिए, वो एक अच्छे साइज़ के होने चाहिए और ऐसे होने चाहिए कि बच्चे की मेमोरी में वो अच्छे तरीके से आ जाएं और बाद में बच्चा जब उन्हें रिकॉल कर सके तो आराम से उसको रिकॉल कर ले। आज जब हम लेटर्स को एक फ्लावरी या एक आ, ऐसे Font में लिखते हैं जो बड़े भी ना पढ़ सकें तो बच्चे तो उन लेटर्स को बिल्कुल भी रिकग्नाइज नहीं कर पाते। सो, जब हम Font चूज़ करते हैं it should be very simple, it should be clear, noticeable and understandable. अब बुक का साइज़ हमारे पास आ जाता है, हमारे पास कौन सी किताबें हैं और उनका कैसा साइज़ होना चाहिए। ऐसा साइज़ होना चाहिए जिससे बच्चा जो है आराम से पकड़ सके, उसे खोल सके और वो विजुअल टेक्स्ट को प्रॉपरली पढ़ सके और देख सके। सो बुक इतने साइज़ की ज़रूर होनी चाहिए कि उसके अंदर जितने विजुअल्स और कैरेक्टर हैं वो जो एक्शन कर रहे हैं वो क्लियरली उस स्पेस के अंदर नज़र आ सकें और उनका एक्शन कॉम्प्रीहेंडेबल हो सके उस बच्चों के लिए। सो मीडियम साइज़ की किताबें हों, रेक्टेंगुलर साइज़ की हों या स्क्वायर साइज़ की हों, डिफरेंट ज्योमेट्रिकल साइज़ की किताबें जो होती हैं वो बच्चों की क्यूरोसिटी को ट्रिगर करती हैं। पेपर की क्वालिटी कैसी होनी चाहिए? सो पेपर की क्वालिटी हाई क्वालिटी पेपर होनी चाहिए। हाई क्वालिटी पेपर का सबसे अच्छा फ़ायदा ये होता है कि उसके अंदर जो विजुअल्स बनी होती हैं वो बच्चों को क्लियरली नज़र आती हैं। वो इतना चमकीला और शाइनी पेपर नहीं होता कि जिससे लाइट रिफ्लेक्ट हो रही हो और बच्चे उसे प्रॉपरली देख ना पाएँ। आ, वो ऐसा पेपर होता है कि उसके अंदर जो आपने तस्वीरें बनाई होती हैं वो अट्रैक्टिव लगती हैं, आ, वो क्लियर होती हैं और वो आउटस्टैंडिंग तरीके से बच्चों को नज़र आ रही होती हैं। पेपर ऐसा होना चाहिए जो लॉन्ग लास्टिंग हो, क्योंकि बच्चे बार बार किताब को पकड़ते हैं, बार बार शुरू में जाते हैं, बाद में आते हैं, किताबों से खेलते हैं, खेलने में वो किताबों को फेंकते भी हैं, किताबों को अपने साथ लेके सोते भी हैं, किताबों को साथ लेके खाना खाने भी जाते हैं। सो किताबों में जो पेपर अगर बोर्ड का बना हो और अगर पेपर की क्वालिटी इंतहाई अच्छी हो तो वो किताब एक लॉन्ग लास्टिंग किताब होती है जो एक long lasting relationship build up कर सकती है। अब हम ये देखेंगे कि किताबें जो हम दो से चार साल के बच्चों के लिए चूज़ करने जा रहे हैं उनकी Binding क्वालिटीज़ क्या होती है। सो, आपको तो पता ही है, दो से चार साल के बच्चे अपनी किताबों को ना सिर्फ अपने साथ लिए फिरते हैं बल्कि कई दफ़ा वो उन किताबों को अपने मुंह में भी ले लेते हैं और उनको एज अ टॉय भी उससे खेलते हैं। तो Binding क्वालिटी बिल्कुल भी ऐसी नहीं होनी चाहिए कि बच्चे उससे ज़ख्मी हो जाएं। सो उसमें वायर का इस्तेमाल या कोई ऐसी ग्लू का इस्तेमाल जो बहुत जल्दी निकल जाए और किताब बहुत जल्दी फट जाए। So binding quality should be good और उसके अंदर ऐसी चीज़ें होनी चाहिए कि वो लॉन्ग लास्टिंग हो, आ, वो मजबूत हो, वो ड्यूरेबल हो और जिससे बच्चे बिल्कुल भी हर्ट ना हो। Thank you so much.